हरियाना में डेंगू तेजी से अपने पैर पसा रहा है बीते दस दिन में पूरे राज्य में 673 नए मामले दर्ज किये गए हैं सबसे ज़्यादा पंचकुला में 1133 डेंगू के मामले सामने आ चुके हैं इसके अलावा राज्य के साथ जिले होट स्पोट बन रहे हैं सौस्ति बबा के अनुसार अब तक करनीजी अस्पितालों में 2488 और सरकारी अस्पितालों में 886 मरीज सामने आ चुके हैं बात करें अगर डेंगू के कैसिस के तो सबसे अधिक पंचकुला में 1133 गुरुग्रा में 151 करनाल में 241 रिवाडी में 194 में सोनिपत में 219 फरीदबाद में 108 और हिसार में 349 केस आ चुके हैं ये सबी छेजले ही डेंगू के सबसे बड़े होट स्पॉट बन चुके हैं चिकनगूनिया के भी 21 मामले सामने आए हैं मलेरिया के 184 मामले सामने आए हैं रविवार को प्रदेश भर में डेंगू के 42 नए मामले सामने आए हैं और एक दश्मलव अठासक लाग घरों में डेंगू का लारवा मिल चुका है सरकार का दावा है कि अब तक हतीन करोड से अधी घरों की जाच की जा चुकी है स्वाक्त विभाग के महानी देशक डॉक्टर मुनीश बंसल का कहना है कि विभाग पूरी सतरक्ता के साथ काम कर रहा है सभी से अमो को सक्त निर्देश दिये गए है खास बात यह है कि सरकार के तमाम दावों के बावजूद डेंगू के मामले कम होने का नाम नहीं ले रहे